नमस्कार नमस्कार दोस्तो एक बर फिर से आपका स्वागत है आज मैं एक विशेश चीज लेकर आई हूँ दोस्तो आपकी अगर कैसी भी मनोकामना है अगर आप चाहते हैं कि इन जो शुब दिन चल रहे हैं गणिश चरतुर्थी की कि आपकी कोई भी जो मनोवांचित कामना पूरी हो जाए तो उसके लिए आप ऐसा क्या उपाय करें कि आपकी मनोकामना पूरी हो जाए दोस्तो जी हाँ दोस्तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें आपकी चाहे कोई सी भी मनोकामना हो कैसी भी मनोकामना हो आपकी जोब हो जोब के लिए आप बहुत टाइ गनीज जी को मैं एक विधी बता रही एक छोटी सी साधना बता रही है अगर आप इसको करेंगे 11 दिनों तक आपकी जो भी मनुवान्ची तो और इच्छित मनुकामन है आपकी पूरी हो जाएगी यह 100% शास्तरोक्त बात है दोस्तों जी हाँ दोस्तों आपको डेली नित्य शाम के समय या आप कोई भी एक समय रख सकते हैं सुभा का समय चुन रहे हैं तो आपको सुभा कही रखना है शाम का समय अगर चुन रहे हैं तो आपको शाम कही समय रखना है लेकिन समय एक रखना है आसन भी आपको एक रखना है पीला करनी है उनसे आपको इच्छित मनो कामना कहनी है और आपको 11 दिन तक 11 रोज आपको करनी है दोस्तों आपके जीवन में चमतकार होंगे जादा समय इसमें नहीं लगता है अगर आप 11 कर सकते हैं तो 11 कीजिए वरना आप 31 कीजिए 31 अगर करते हैं तो यह बहुत ही जादा शुब होते हैं वरना अगर आप 31 नहीं करते हैं तो आप 11 कर सकते हैं लेकिन मैं बोलूँगे आपको 31 करें क्योंकि यह जो माला है यह जो मं तो इसमें जो है बिल्कुल भी आपको जादा समय नहीं लगता है बहुत जल्दी और बहुत जल्दी समय में है पूरी हो जाती है तो आपको यह 11 दिनों तक करनी है आपको संकल लेन है कि मैं 11 दिनों तक रोज निट्या निशित संख्या में इसका जब करूँ गर मेरी मनो कामना ये है तो आप कुछ समय बात देखिंगे कि यह आपकी मनो कामना पूरी हो जाएगी दोस्तों यह बात में यह बात शास्त्रोप्थ है 100% है मनो कामना आपकी कैसी भी मनो कामना हो कैसी भी इच्छित मनो कामना हो यह आपकी बहुत जल्दी आपकी पूरी करेंगा दोस्तों तो आप इसको बल्कि हरकोई ये बड़े शुप दिन चल रहे हर को हज इसको करें बहुत अच्छे इसके रिजर्ट है बहुत अच्छे इसके परेंदाम, हर जो जो ये वीड़ेयो देख रहे हर अप तो दोस्तों इसको करें और अपने जीवन में अद्भुत आप रिजर्ट लेकर आए और आप खुद देखेंगे खुद हरान हो चाहिए मुझे आप 11 दिन बाद आप कमेंट में बताना आप वीडियो के नीचे आप शुरू भी कर सकते हैं डे वन दे टू इस तरीके से आप भी लगा सकते हैं तो आप यह करें और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद दोस्तों धन्यवाद